नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं A1news Bihar. आज है सत्रह सितंबर। चलिए फटाफट जानते हैं बिहार के हर जिलों की बड़ी खबरों को। पहली खबर, कहने को बिहार में शराबबंदी कानून है, लेकिन सिवान में शराबबंदी कानून का सच का अंदाजा इस वायरल वीडियो से लगाया जा सकता है। वायरल वीडियो जिले के दरौली थाना क्षेत्र के दोन बाजार का बताया जा रहा, जहां एक शराब तस्कर खुलेआम शराब बिक्री करते नजर आ रहा। वहीं नशेड़ी ग्राहक पैसे देकर शराब की दो बोतल लेता है और अपने पैंट के अंदर उसे छुपा लेता है। गौरतलब है कि हाल ही में बलिया से दरौली नाव में शराब बिक्री का झांकी प्रस्तुत करने के मामले में पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। पकड़ा गया शख्स महावीरी झंडा मेले में झांकी के माध्यम से हकीकत बयां करने की कोशिश की थी, जिसके बाद Video Viral होने पर पुलिस की कार्यशैली पर सवाल खड़े हो गए थे। दरौली में यू पी के रास्ते रात्रि आठ बजे के बाद सुबह करीब चार बजे तक शराब की तस्करी जाती है। फिर दरौली में शराब पहुंचने के बाद यहां के एक्टिव शराब तस्कर लोगों को बताए गए पते पर ला, लाकर शराब की डिलीवरी करते हैं। ऐसे में प्रशासन के पूर्ण शराबबंदी का दावा कहां तक सत्य है, इस तस्वीर से अंदाजा लगाया जा सकता है। बताते चले कि ये वायरल वीडियो दो तीन दिन पहले का बताया जा रहा है, जिसे अब सोशल मीडिया पर जारी किया गया है। इधर Video Viral होने के बाद स्थानीय प्रशासन आरोपी को पकड़ने की दावे कर रहे हैं। अगली खबर, बेगूसराय सीरियल गोलीकांड का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। इस संबंध में एस पी योगेंद्र कुमार ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि गोलीकांड से जुड़े चारों आरोपितों को गिरफ्तार कर लिया गया है। एस पी ने बताया कि इन लोगों ने दहशत फैलाने के लिए फायरिंग की। पत्रकारों ने जब पूछा कि मास्टरमाइंड कौन है तो एस पी ने जवाब दिया कि इन सब लोगों ने मिलकर ये कांड किया है और जांच चल रही है, जिसमें आगे और गिरफ्तारी हो सकती है। एस पी ने बताया कि गिरफ्तार किए गए युवकों से पूछताछ के दौरान दूसरी बाइक पर बैठे दो अपराधियों के बारे में इन लोगों ने बताया है, जिस पर हमारी टीम काम कर रही है। जिन चार आरोपितों को गिरफ्तार किया गया है उनमें केशव उर्फ नागा, सुमित, चुनचुन और युवराज शामिल है। बता दें कि केशव उर्फ नागा पर पहले से दो मामले दर्ज है। एस पी ने बताया कि इन मामले की जांच के लिए चार टीमों का गठन किया गया है। एस पी ने बताया कि बाईस जगहों पर सी सी टी वी फुटेज की जांच से पता चला कि दो बाइक पर चार लोग सवार होकर फायरिंग की थी। कुछ लोगों ने षड्यंत्र रचने में अहम भूमिका निभाई। वारदात वाले दिन बाइक पर बैठे युवराज और सुमित को गिरफ्तार किया गया है। वहीं दूसरी बाइक पर बैठे आरोपितों की तलाश की जा रही है। युवराज वाली बाइक को बरामद कर लिया गया है। चुनचुन और केशव नागा दोनों को साजिश में अरेस्ट किया गया है, जो घटना के वक्त और उससे पहले के बाद भी युवराज और सुमित के साथ मोबाइल के द्वारा संपर्क में थे। अगली खबर, राज्य के माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालयों में तकरीबन तीस हजार शिक्षकों के पद छठे चरण की नियुक्ति में रिक्त रह जाने की वजह से शिक्षा विभाग ने योग्य अभ्यर्थियों को नियुक्त करा एक और मौका दिया है। काउंसलिंग में उपस्थित हुए योग्य अभ्यर्थियों को ही यह अवसर मिला पाएगा। हालांकि पटना और सारण जिला परिषद नियोजन इकाइयों के लिए अलग कार्यक्रम जारी किए गए हैं। माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार ने गुरुवार को नियोजन की दो अलग अलग अधिसूचनाएं जारी की है। वहीं नगर निकाय नियोजन इकाइयों के अभ्यर्थियों को एक और मौका चुनाव आयोग ने अनुमित मिलने के बाद ही मिल सकेगा। माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने पटना और सारण को छोड़कर राज्य की शेष जिला परिषद नियोजन इकाइयों के लिए जारी अधिसूचना में कहा है कि जिन जिला परिषदों नियोजन इकाइयों ने प्रथम सम व्यवहार पूरा कर लिया है उनमें अवशेष रिक्ति एवं जिन पदों पर चयन के बाद अभ्यर्थियों द्वारा तय समय सीमा में योगदान नहीं किया गया हो को जोड़ते हुए विषयवार एवं कोटिवार रिक्ति की गणना करते हुए द्वितीय सम व्यवहार की नियुक्ति की गतिविधि करेंगे। इसके लिए तय समय तालिका के मुताबिक इकतीस सितंबर तक पटना व सारण को छोड़कर सभी जिप नियोजन इकाइयां पूर्व हुए काउंसलिंग में उपस्थित अभ्यर्थी जिनका चयन नहीं हुआ है उनकी प्रतीक्षा सूची एन आई सी के वेबसाइट पर प्रकाशित करेंगे। छब्बीस सितंबर तक नियोजन इकाइयां प्रतीक्षा सूची एवं रोस्टर बिंदु के अनुसार चयन सूची तैयार कर पैनल निर्माण समिति से अनुमोदन कराकर जिला के एन आई सी वेबसाइट पर प्रकाशित करेंगे। अट्ठाईस सितंबर को चयनित अभ्यर्थियों से सहमति पत्र प्राप्त कर नियोजन पत्र निर्गत करेंगे। अगली खबर, बेंगलुरु से पटना आ रहे स्पाइस जेट के विमान के अचानक हैदराबाद एयरपोर्ट पर डाइवर्ट होने की वजह से यात्रियों की भारी फजीहत हुई। दरअसल इस विमान के पटना आने के बाद यहां से यात्रियों को लेकर बेंगलुरु जाना था, लेकिन डाइवर्ट विमान के समय से पटना न पहुंचने पर लोकनायक जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डे पर जमकर हंगामा हुआ। दरअसल विमान को लगभग शाम चार बजे तक पटना आना था और फिर आधे घंटे के बाद इसे पटना से बेंगलुरु के लिए उड़ान भरनी थी, लेकिन रात नौ बजे तक जब पटना में यह विमान नहीं पहुंचा तो यात्री नाराज हो गए। आक्रोशित यात्रियों ने विमानन कंपनी के प्रतिनिधियों को खूब खरी खोटी सुनाई। हंगामा बढ़ता देख सी I S F द्वारा समझाए जाने के बाद यात्री शांत हुए। हंगामे और शोर शराबे के बाद रात साढ़े आठ बजे पटना के यात्रियों को बताया गया कि रात बारह बजे तक विमान से भेजने की कोशिश की जा रही है। हालांकि विमानन कंपनी की ओर से इस बाबत मीडिया में कोई सूचना नहीं जारी की गई। पटना एयरपोर्ट पर विमान का इंतजार कर रहे यात्रियों को बताया गया कि गुरुवार की दोपहर दो बजे के आसपास बेंगलुरु से पटना के लिए S G seven six seven से उन्हें उड़ान भरी, जिसके बाद पटना जिसके बाद विमान ने एक यात्री की तबीयत खराब हो गई। विमान को इस वजह से हैदराबाद के लिए डाइवर्ट कर दिया गया। विमानन कंपनी के प्रतिनिधियों की ओर से रात आठ बजे तक यही सूचना यात्रियों को दी जा रही। इस बीच शाम चार बजे से ही हर एक एक घंटे पर विमान के आने का समय बढ़ाया जाता रहा, जिससे यात्री आक्रोशित हो गए।